Hello everyone and welcome to your own channel Keshav Jha King's LAB. तो आज करने वाले हैं हम लोग Chapter 6 Staffing का पार्ट 3। इससे पहले मैं पार्ट 1 और पार्ट 2 जो है वो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ हमारे crash course का, ठीक है। और जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि मैं जो नोट्स ले रहा हूँ वो ले रहा हूँ दिल्ली गवर्नमेंट का जो सपोर्ट मटेरियल वाली बुक होती है, सपोर्ट मटेरियल, मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ अपने नोट्स के लिए, क्योंकि इसमें एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा अच्छे नोट्स दे रखे हैं। और ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा बच्चों को पढ़ाने के बाद कह रहा हूँ, कई सारी अलग-अलग बुक्स को पढ़ने के बाद ये बात बोल रहा हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो हमारी पिछली जो वीडियोस थी उसके अंदर हम लोगों ने Staffing को डिस्कस कर लिया था, हमने एचआरएम को, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट को डिस्कस कर लिया था, हमने एचआरडी के बारे में बात कर ली थी। साथ ही साथ हम लोगों ने पिछली जो हमारे पार्ट 2 थी उसके अंदर हमने रिक्रूटमेंट के बारे में भी बात कर ली थी। रिक्रूटमेंट की बात कर ली थी, होता क्या है, इसके इंटरनल सोर्स कौन से होते हैं, इसके एक्सटर्नल सोर्स कौन से होते हैं, ये सारा जो है हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। रुक जाओ, एक्सटर्नल थोड़ा ढंग से लिख दूं, है ना, ये सारा हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। अब रिक्रूटमेंट के बाद जो हमारा अगला प्रोसेस आता है वो आता है सिलेक्शन का। देखो सिलेक्शन का मतलब ही क्या हो गया, चुनना। रिक्रूटमेंट क्या था, रिक्रूटमेंट एक ऐसी सिचुएशन थी जिसके अंदर हम लोगों को ये बताते हैं कि भाई हमारे पास जगह खाली है, और हम एक ऐसी सिचुएशन को स्टिमुलेट करते हैं, एक ऐसी सिचुएशन को बनाते हैं जहां पर लोग आपके पास अप्लाई करें जॉब के लिए। अब बहुत सारे लोगों ने आपके पास अप्लाई के लिए जॉब कर के लिए अप्लाई कर दिया, तो अब आपको सारे तो नहीं जॉब पे रखने, आपको उनमें से कुछ को जॉब में रखना है। आपके पास 100 लोगों ने अप्लाई किया, आपको रखने 5 ही लोग हैं, तो इन 100 में से आप किन 5 को चुनोगे, यही हमारा क्या कहलाता है, सिलेक्शन कहलाता है। ठीक है, डेफिनेशन के लिए ये हो गया हमारा that selection is the process of discovering the most suitable and promising candidate and eliminating the least promising ones to fill up the vacant position. It is a negative process. ठीक है, Hindi Medium वालों को अगर कोई भी डाउट है, कोई भी दिक्कत हो रही है, तो Hindi Medium के लिए मैंने ऑलरेडी अलग से playlist बना दी थी, पिछले साल ही बना दी थी मैंने एक पूरी playlist. मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से प्रॉपर अपनी डेफिनेशन वगैरह जो है वहां से पढ़ सकते हैं। ठीक है, मीनिंग तो आपको यहाँ पर भी समझ में आ जाएगी। तो सिलेक्शन जो है उसका मतलब क्या है कि भैया आप जो सबसे अच्छे, जो मोस्ट सुटेबल और मोस्ट प्रॉमिसिंग कैंडिडेट है, आप उनको चुने, डिस्कवर करें और एलिमिनेट करें उनको जो लीस्ट प्रॉमिसिंग है और उनको वैकेंट पोजीशन पे लेकर के आए, किनको, मोस्ट सुटेबल लोगों को। ये क्या है, एक नेगेटिव प्रोसेस है। देखो कंपनी के अंदर सौ लोगों को एंटर करवाना, ये क्या है, पॉजिटिव, लेकिन उनमें से केवल पांच को नौकरी देना, तो ये छांटने की प्रक्रिया हो गई ना। तो जब भी आपको चुनना होता है तो ये क्या होता है, एक नेगेटिव प्रोसेस होता है। तो हम कह सकते हैं कि रिक्रूटमेंट एक पॉजिटिव प्रोसेस है, जबकि सिलेक्शन एक नेगेटिव प्रोसेस है। ठीक है, ये भी एक नंबर का क्वेश्चन है, एक सिंपल सा आ सकता है एक नंबर का कि what kind of process is selection, या फिर आ, कहते हैं सिलेक्शन इज अ पॉजिटिव और नेगेटिव। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन। अगर मैं बात करूं कि हमें सिलेक्शन करना कैसे चाहिए, प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन की अगर मैं बात करूं कि किस तरीके से सेलेक्ट किया जाता है लोगों को, तो सबसे पहले होता है हमारा प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग, प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग। उसके बाद हमारा आता है selection test, employment interview, reference check, selection decision, medical exam, job offer और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट। तो बेसिकली हमारे पास क्या है, आठ स्टेजेस है। पहली screening, second selection test, third employment interview, fourth reference check, fifth selection decision, sixth medical exam, seventh job offer और एट्थ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट। हम एक एक करके सारी चीजों को डिस्कस कर लेंगे इस वीडियो में, ठीक है। सबसे पहली चीज जो क्या है, प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग। देखो आप लोगों ने क्या किया, आपने बहुत सारे लोगों को कहा कि अप्लाई करो, ठीक है, लोगों को कहा अप्लाई करो, लोगों ने बहुत सारे एप्लीकेशन आपके पास भेज दिए। अब इतने सारे एप्लीकेशन को पहले इन एप्लीकेशन में से ही तो आपको लोगों को छांटना है, तो कैसे छांटोगे? तो आप उसके लिए क्या करते हो, आप स्क्रीनिंग करते हो, आप शुरुआती स्क्रीनिंग करते हो, शुरुआती चुनाव करते हो। इसमें क्या होता है, एक पूरी कमेटी बनाई जाती है जो एक एक करके उन लोगों की एप्लीकेशन को देखती है, उसमें से देखती है कि कौन सा सुटेबल है, कौन सा सुटेबल नहीं है, उसको छांटती है, ठीक है। तो after application have been received, एक बार आपके पास एप्लीकेशन आ गए, दे आर प्रॉपरली चेक्ड, उनको चेक किया जाता है regarding the qualification and ETC, यानी आपने जो जो चीजें डिमांड की थी वो किस किस के पास है, बाय अ स्क्रीनिंग कमेटी। क्या होता है, एक पूरी स्क्रीनिंग कमेटी होती है। उसके बाद एक लिस्ट ऑफ कैंडिडेट होता है जिनको बुलाया जाता है एम्प्लॉयमेंट टेस्ट के लिए, और test is made and unsuitable candidate are rejected all together. तो यानी स्क्रीनिंग की गई, मान लो सौ लोगों को बुलाया गया, स्क्रीनिंग की गई, स्क्रीनिंग में बोला कि भैया बीस लोग आएंगे और बाकी के अस्सी लोगों को हमने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। अब इनका हम लोग क्या लेंगे, टेस्ट लेंगे। तो इनके टेस्ट के लिए हम नाम देते हैं सिलेक्शन टेस्ट। अब सिलेक्शन टेस्ट कई तरह के होते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात, जो पहला टेस्ट होता है वो होता है इंटेलिजेंस टेस्ट। सिंपल सी भाषा में इंटेलिजेंस टेस्ट जो होता है वो ये देखता है कि एक पर्सन जो है उसके अंदर कितनी काबिलियत है किसी चीज के डिसीजन को बनाने की, वो डिसीजन ले सकता है या नहीं ले सकता है, वो इंपॉर्टेंट स्टेप उठा सकता है नहीं उठा सकता, उसका जजमेंट कैसा है। तो ये जो चीजें आती है वो आती है उसके लेवल ऑफ इंटेलिजेंस को चेक करने के लिए, ठीक है।
तो it measure the level of intelligence quotient of an individual. It is an indicator of a person's learning ability और the ability to make decision and judgement. यानी वो इंसान कितनी जल्दी कोई चीज सीख सकता है या फिर वो कितनी जल्दी कोई जजमेंट बना सकता है। ये हमारा क्या आता है, इंटेलिजेंस टेस्ट। ये ज्यादातर स्कूल टीचर को सेलेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। सेकंड आता है हमारा एप्टीट्यूड टेस्ट। एप्टीट्यूड टेस्ट क्या होता है? देखो, एक इंसान चाहता है कि वो सीखे, लेकिन क्या वो सीखने के काबिल है, यही बताता है एप्टीट्यूड टेस्ट। एप्टीट्यूड टेस्ट यही बताता है कि क्या वो सीखने के काबिल है। It is a measure of individual's potential for learning new skills, यानी कि उस इंसान के अंदर कितनी काबिलियत है कि वो क्या कर सकता है, नई स्किल को सीख सकता है या नहीं सीख सकता है। It candidate it indicates the person's capability to develop, यानी इसी से हमें पता चलता है कि वो डेवलप हो भी सकता है या नहीं हो सकता है। ये यूज किया जाता है कंप्यूटर इंजीनियर और चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए, ये मेथड बहुत ज्यादा यूज किया जाता है। थर्ड आता है आपका पर्सनैलिटी टेस्ट। पर्सनैलिटी टेस्ट में क्या होता है कि एक इंसान किसी सिचुएशन में कैसा रिएक्ट कर रहा है, उसकी पर्सनैलिटी क्या है, वो उसके इमोशंस कैसे है, उसका रिएक्शन क्या है, वो कितना मैच्योर है, ये उसकी वैल्यू सिस्टम क्या है, इन चीजों को हम बात करते हैं पर्सनैलिटी टेस्ट के अंदर। देखो, ये जो हर अलग-अलग टाइप के टेस्ट है, ये अलग-अलग तरह की जॉब के लिए, किसी एक जॉब के लिए सारे टेस्ट नहीं होते, हर टेस्ट अलग-अलग टाइप की जगहों पे आते हैं। दीज टेस्ट जज ओवरऑल पर्सनैलिटी, ठीक है। जैसे कि अगर आपको पब्लिक डीलिंग ऑफिसर चाहिए, अगर आपको कोई रिसेप्शनिस्ट चाहिए, ठीक है, कोई रिसेप्शनिस्ट चाहिए, कोई पब्लिक डीलिंग ऑफिसर चाहिए, कोई ऐसा चाहिए जिसका जो आप पीआर करते हो, पब्लिक रिलेशन वाले जो लोग होते हैं जिनका काम ही होता है पब्लिक से डील करना, तो वो अगर पब्लिक के इमोशन का, रिएक्शन का और अपने इमोशन और अपने रिएक्शन का ध्यान नहीं रखेंगे तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो पर्सनैलिटी टेस्ट यहाँ पर काम करता है, ठीक है। देन आता है हमारा ट्रेड टेस्ट। यहां पर हम बात करते हैं कि एक इंसान जो है वो अपने आप में, यानी उसका जो अपना काम है वो उसमें कितना काबिल है। ट्रेड टेस्ट यही बताता है कि वो अपने काम में वो कितना काबिल है, ठीक है। So these test measure the existing skill, professional knowledge and proficiency of an individual. यानी वो अपने काम में, अपनी स्किल में कितना माहिर है, ये कौन बताता है? ट्रेड टेस्ट बताता है। एंड देन हमारा हो गया इंटरेस्ट टेस्ट। तो वो जो इंसान आप नौकरी पर रखना चाहते हो उसका इंटरेस्ट क्या है, वो किन किन चीजों में फोकस करता है, ये चीज जानना भी तो बहुत जरूरी है ना। Interest test are used to know the pattern of interest और इन्वॉल्वमेंट ऑफ अ पर्सन। यानी वो इंसान कैसा है, वो बहुत ही इंट्रोवर्ट है, एक्सट्रोवर्ट है, या फिर किस टाइप की सिचुएशन, क्या वो किसी के साथ वो कितनी कितना खुल के बात कर सकता है, कितना डिसीजन क्रिएट करता है, कितनी इन्वॉल्वमेंट दिखाता है, ये सारी चीजें आती है हमारे इंटरेस्ट टेस्ट में, ठीक है। ये ज्यादा ये जो चीजें होती है ना क्रिएटिव लोगों के लिए देखी जाती है, जो जब आप क्रिएटिविटी का काम देते हो ना लोगों को, तो वहां पर।
जैसे कि इंटीरियर डेकोरेटर, अब इंटीरियर डेकोरेटर जो होगा, अगर वो खुद उसका इंटरेस्ट नहीं होगा इंटीरियर डिजाइनिंग में, तो आपके आपके सपनों का घर कैसे ही बना लेगा, अगर उसका खुद ही उसमें इंटरेस्ट नहीं है। तो इन्वॉल्वमेंट देखी जाती है इसमें, ठीक है, कि वो अपने काम को लेके कितना इन्वॉल्व है, कितना अच्छा है वो नहीं, कितना इन्वॉल्व है। अच्छा देखा जाता है ट्रेड, ट्रेड टेस्ट में। देन आता है हमारा third point, that is employment interview. देखो जब आपने स्क्रीनिंग कर ली, आपने उनके टेस्ट ले लिए, तब आप इंटरव्यू करते हो, आप उनसे डायरेक्ट साक्षात्कार करते हो, आप डायरेक्ट उनसे बातचीत करते हो। क्यों बातचीत करते हो? पहले तो अब कुछ चीजें तो आपने देखी पेपर पर, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती है जो आप सामने मिलकर ही समझ सकते हो। तो सबसे पहली चीज, to find out the suitability of candidate. Then second, to seek more information about the candidate. यानी कि वो ना उतनी सी देर में देखो, जो आपको इंटरव्यू ले रहा है ना, उस इंटरव्यू वाले को आपके पास क्या-क्या नॉलेज है वो तो आपके रेज्यूमे में भी लिखा हुआ है। आप अच्छे हो ये आपने अपने टेस्ट में परफॉर्म कर दिया है, बता दिया कि हाँ मैं अच्छा हूँ, मैं इस जॉब के लिए सुटेबल हूँ। पर वो क्या करते हैं, वो थोड़ी और इंफॉर्मेशन चाहते हैं, और इंफॉर्मेशन आपके बैठने का तरीका, आपके चलने का तरीका, आपके उठने का तरीका, आपके बात करने का तरीका, एंड देन आपकी नॉलेज एंड आपका कॉन्फिडेंस, ये सारी चीजें इंटरव्यू में आती है, ठीक है। To give the candidate accurate picture of the job with details of terms and condition. एक और काम होता है इंटरव्यू का। इंटरव्यू का सिर्फ ये काम नहीं होता कि आप एम्प्लॉय के बारे में जानना चाहते हो, नहीं, इंटरव्यू के दौरान एक कंपनी जो है वो भी एम्प्लॉय को इंट्रोड्यूस करवाती है खुद से, यानी कंपनी जो है वो अपने बारे में भी बताएगी अपने एम्प्लॉय को, ठीक है। वो आपको बताएगी कि अच्छा हम आपको इतनी सैलरी देंगे, सबसे बड़ी बात तो सैलरी की ही करेंगे, सैलरी के साथ हम आपको टीए देंगे, हम आपको डीए देंगे, हमारे साथ आपको इतनी हेल्थ इंश्योरेंस बेनिफिट वगैरह मिलेगा, ये सारी चीज़ें हो गई। हमारा जो वर्किंग आवर है वो ये है, हमारी जो वर्किंग आवर है वो ये है, हम इतने टाइम से काम कर, यानी एक पूरा एक्यूरेट पिक्चर, आप क्या काम करोगे, आपका काम क्या होगा। ये नहीं कि हमने बोला तो है कि आप कंप्यूटर पे बैठोगे और भेज दिया आपको डब्बे पैक करने के लिए, नहीं, आपका काम क्या होगा, ये सारी चीजें जो है कंपनी बताती है। तो तीन काम है इंटरव्यू के, पहला कैंडिडेट की सुटेबिलिटी को चेक करना, दूसरा कैंडिडेट के बारे में और जानकारी निकालना, और तीसरा कैंडिडेट को एक एक्यूरेट पिक्चर देना कि वो क्या काम करने वाला है, ठीक। देन जो हमारा नेक्स्ट स्टेज आता है वो आता है रेफरेंस चेक, यानी मैंने जो भी सर्टिफिकेट्स दिए हैं, मैंने जो भी बातें बताई है, क्या वो सही है या नहीं है, मेरे ऊपर कोई पुलिस केस तो नहीं है, मेरे पास्ट एम्प्लॉयमेंट के बारे में मैंने कुछ फेक तो नहीं लिखा हुआ सीवी में। अब मैं, अब मेरे पास जैसे दो साल का एक्सपीरियंस है, मान लो मैं दस साल का एक्सपीरियंस लिख रहा हूँ, वो चेक नहीं करेंगे तो ऐसे क्या दस साल के एक्सपीरियंस वाले को तो सैलरी ज़्यादा देंगे ना। तो ये चीज़ें रेफरेंस चेक होता है।
Prior to the final selection, the prospective employer makes an investigation of the references supplied by the applicant. He undertakes thorough search into candidate's family background, past employment, education, police record, यानी सारी चीजें जो है वो आपकी रेफरेंस चेक होती है। देन आता है सिलेक्शन डिसीजन। देखो एक बार जब आपकी सारी चीजें हो गई, यानी कि आप प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग में सेलेक्ट हो गए, आपने टेस्ट दे दिए, आपका इंटरव्यू क्लियर हो गया, आपके रेफरेंस चेक हो गए, देन उसके बाद सेलेक्टेड कैंडिडेट्स जो होती है उनकी एक लिस्ट बना बनती है in order of merit. Merit के हिसाब से एक लिस्ट बनती है कि भैया अब इतने लोगों को हमें सेलेक्ट करना है, यानी इन 20 में से भी 5 लोग मान लो कि इन्हें सेलेक्ट करने हैं। क्लियर? वो देन आता है हमारा मेडिकल एंड फिजिकल एग्जाम। देखो ये ज्यादातर तो गवर्नमेंट जॉब के हिसाब से दे रखा है, हर जगह तो मेडिकल एंड फिजिकल examination नहीं होता, बट हाँ आजकल तो कई जगह पर मांगते हैं, आजकल तो प्राइवेट जॉब्स में भी मांगते हैं कि भैया आप मेडिकल सर्टिफिकेट लेकर के आओ या अपना रिकॉर्ड दिखाओ, ये सारी चीजें भी होती हैं। A qualified medical expert appointed by the organization should clarify whether the candidate is physically fit to the requirement of a specific job. यानी कि एक कंपनी की तरफ से, आपकी तरफ से नहीं, कंपनी जो है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, वो एक डॉक्टर को अपॉइंट करेगी और वो डॉक्टर आपको चेक करके बताएगा कि भाई आप ये काम कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। इसके लिए एक फिजिकल एग्जाम होगा, higher standard of health and physical fitness के एम्प्लॉयज होंगे, देयरबाय रिड्यूसिंग द एब्सेंटिज्म। यानी कि ऐसा ना हो कि आप नौकरी तो ज्वाइन कर लिए लेकिन महीने में 30 दिन गए, कि 30 दिन की नौकरी और 12 दिन आप काम पर जा रहे हो, 18 दिन आपने छुट्टी मार रखी है। तो एब्सेंटिज्म क्यों होगा? क्योंकि आपकी तबीयत सही नहीं है, आपकी फिजिकली आप उतने अच्छे नहीं हो। तो इन चीजों के लिए हमारी क्या होती है, मेडिकल examination होती है। देन जब आपने सब कुछ क्लियर कर लिया, अब जाकर के आपको क्या दिया जाएगा, जॉब का ऑफर दिया जाएगा। After a candidate has cleared all hurdles in the selection procedure, he is formally appointed by issuing him an appointment letter. कि अब आपको एक अपॉइंटमेंट लेटर भेजा जाएगा, इसके अंदर सारे टर्म्स एंड कंडीशन जो आपको इंटरव्यू में बताए गए हैं या कुछ छूट गए हैं, वो सारी बातें इसमें लिखी हुई होती है। पे स्केल लिखा हुआ होता है कि आपको किस तरीके से पे किया जाएगा, क्या आपकी सैलरी होगी, ये सारी बातें अपॉइंटमेंट लेटर में लिखी हुई होती है। And then the last concept is contract of employment. कि अब बात आती है कि जब आपका हो गया कि हाँ आपको ऑफर लेटर वगैरह दे दिया गया, अपॉइंटमेंट लेटर दे दिया गया, अब आपका एक कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। क्या? After getting the job offer, the candidate has to give his acceptance. After acceptance, both employer and employee will sign a contract of employment which contain term and condition, pay scale, leave rules, house of work, oh, sorry, hours of work, mode of termination of employment, etc.
यानी कि एक कॉन्ट्रैक्ट, जब आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिल गया, आपने उसके ऊपर साइन कर लिया, आपने एक्सेप्ट कर लिया, उसके बाद एक कॉन्ट्रैक्ट बनेगा, उस कॉन्ट्रैक्ट में आप भी के सिग्नेचर होंगे, उसमें आपके ऑर्गेनाइजेशन में जो आपको हायर कर रहा है उनके सिग्नेचर होंगे, उसके अंदर कंपनी के जितने भी टर्म्स एंड कंडीशन है वो लिखी हुई होगी, आपके पे स्केल के बारे में लिखा होगा, ये बताया होगा कि छुट्टी लेने के क्या रूल है, जैसे कि कुछ जगहों पर होता है कि महीने में एक छुट्टी जो होगी वो पेड होगी, महीने में दो छुट्टी जो होगी वो पेड होगी, या महीने में आप पाँच दिन काम पर आते हो, क्या है कैसे है वो सारी चीज़ें। आपका आवर्स ऑफ वर्क क्या है कि आप नौ से पाँच की जॉब कर रहे हो या दस से छः की जॉब कर रहे हो, क्या है। और अगर कंपनी आपको निकालना चाहती है या आप कंपनी से जाना चाहते हो तो उसका क्या प्रोसेस है, यानी mode of termination of employment, ये सारी बातें इसके अंदर लिखी हुई होती हैं। ठीक, अब इसका जो अगला पोर्शन आता है वो है ट्रेनिंग का, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट का। ये दो हमारे लास्ट पोर्शन बचते हैं इस चैप्टर से, लेकिन मैं वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता, इसीलिए इसको मैं करवाऊंगा पार्ट फोर के अंदर। ठीक है, पार्ट थ्री के लिए हम लोग यहीं पर रखेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको लगता है कि नहीं बोर्ड के एग्जाम में ये वीडियो बाकियों के लिए भी हेल्पफुल हो सकती है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें। बाकी आपके पास मेरे लिए कोई भी एडवाइस है, कोई भी सजेशन है, या आपके पास कोई भी कंप्लेन भी है कि नहीं आप ऐसे ये चीज़ सही से नहीं बता रहे हो, ये चीज़ गलत बता रहे हो, कुछ भी ऐसा है, तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बताएं ताकि मैं उस चीज़ को सुधार के अपनी वीडियोस को और ज़्यादा इंटरेक्टिव बना सकूं। बाकी बी सेफ, स्टे हेल्दी, और जल्दी मैं कल या परसों तक ये पार्ट फोर ला करके इस चैप्टर को हम लोग क्लोज कर देंगे पार्ट फोर के अंदर। ठीक है, so be safe, stay safe and thank you for your time. और हाँ, एक चीज़ तो बोलना ही भूल गया कि जिन बच्चों को Hindi Medium का है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, मैं इसका कहते हैं Hindi Medium का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मैंने फ्लेमिंगो की पूरी जो है एक playlist बना रखी है, ट्वेल्थ क्लास की फ्लेमिंगो, ट्वेल्थ क्लास की विस्टास, ये भी मैंने पूरी की पूरी समझा रखी है, तो मैं उसका भी लिंक playlist में का लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से भी देख सकते हैं। ठीक है, तो बहुत सारे लिंक्स आपको मिल जाएंगे playlist के अंदर, आप वहां से वीडियोस देख सकते हैं। एंड आई होप कि, क्योंकि अब तो डेट शीट भी आ गई है, आज ही छब्बीस तारीख से पेपर है और डेट शीट आ चुकी है आज, तो आई होप आप लोगों के लिए अच्छा रहे। All the best, see you soon.